नमस्कार दोस्तों वारिसी जौब यूज चैनल में आपका हारदी स्वागत है आप देख रहे हैं दैनिक रोजगार मुख समाचार आज हम बात करेंगे आज की महत्पून खबरों के बारे में तो आप सभी वीडियो को पूरा देखीगा इसकीप मत करिएगा वीडियो पसंद आए तो चैनलों को सब्सक्राइब करिएगा साथ साथ बेल आइकोन को दबाईएगा जिससे आपको इसी प्रकार की जानका इस समय समय पर मिलती रहे तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे लागडाउन को लेकर लागडाउन को लेकर सभी के मन में सस्पंस की इस्तिती बनी हुई है कि उत्तर प्रदेश में 15 अप्रेल को लागडाउन खुलेगा या नहीं इस पर उत्तर प्रदेश के मुखमंतरी मानिय योगी जीने इस्तिती असपष्ट कर दी है कुरोना वारिस के बरते संक्रमन को देखते वे पूरे देश में 21 दिनों का लागडाउन है जिसकी अंतिम तारिक 14 अप्रेल है इस पीज लोग इस बात की चर्चा करने लगे हैं कि 15 अप्रेल 2020 को लागडाउन खुलेगा या नहीं उत्तर प्रेश के मुखमंतरी योगी आधितनास ने लोगों की सवाल पर इस तरी असपष्ट कर दी है सुकुरवार को उन्होंने कहा कि अगर 15 अप्रेल 2020 से लागडाउन खुलता है तो हालाद बहुत चुनोती पूर होंगे ऐसे में चरण बद तरीके से इसे खोले जानी की योजना बनाए या निर्देश सभी अधिकारियों को उत्तर प्रेश के मुखमंतरी मानिय योगी आधितनास ने दी है क्योंकि आधितनास ने प्रेश सरकारी आवास पर टीम 11 की बैठक में कहा कि 15 अप्रेल से यद लागडाउन खुलता है तो चरण बद तरीके से इसे ने प्रेश की योजना बनाए क्योंकि ऐसे में जो जहां फसा होगा वहां से आने का प्रियास करेगा इन हालतों में सोशल डिस्टेंसिंग का नुपालन करना बेहत जरूरी युम चुनोती पूर्ण होगा इसके लिए अभी से कार्योजना तयार करें स्कूल कॉलेज अलग-अलग तरह के बजार और माल कब और कैसे खुलेंगे इसकी कार्योजना तयार करें तो बहुत चुनोती पूर्ण होगा अगर 15 अप्रेल 2020 को लागडाउन खुलता है आपको बता दें तरकार इस चुनोती पूर्ण इस्तिती से निपटने के लिए एक हज्यार करोण रुपे का क्रोणा केर फंड तयार करेगी इस फंड से टेस्टिंग लैब की सुद्धाय बढ़ाने के साथ इलाज में जरूरी और उपकरणो मसलन वेंटी लेटर, मास्क, सेंडिटाइजर, पीपी आई आज की बेवस्था की जाएगी तो इस से इस बात का आकलन लगाया जा सकता है कि ज्यादा उमीद है कि 15 अपरैल 2020 को लागडाउन खुलेगा लागडाउन की सीमा बढ़ेगी नहीं अगर इस्तिती जिस तरह आज की समय विक्राल होती जा रहे हैं अगर इस तरह बढ़ते नहीं रहें कुछ कम हुए तो आप मान करचिरे की 15 अपरैल 2020 को लागडाउन खुल जाएगा जो उत्तरप्रजिस के मुखमंत्रिमानी योगी आजिस नाजी ने कहा उसी बात को मैंने आपको बताया है कल पेपर में भी हो सकता है आजाए दूसरी खबर उत्तरप्रजिस लोग से वायो की PCL 2018 मुख परिच्छा परिडाम को लेकर है PCL 2018 मुख परिच्छा परिडाम के समद में कई अभर्चों ने जानकारी मांगी है अभर्चों का कैना है कि सर परिडाम कब तक जारी होगा अभी तक परिडाम जारी नहीं हुगा जबकी 20 अपरिडाम 2020 को UPP PCL 2019 की मुख परिच्छा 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 परिस्तवित है अगर उससे पहले परिडाम आ जाता तो अभर्चों को 20-8 लाब होता है उससे पहले भी नोटीस देखने को मिल सकती है जहां तक रही पीस से 2-18 मुख परिच्छा परिडाम के समन में अभी हाल ही में उत्तरपति लोग सिव आयूग ने इसपश्च कर दिया है कि अभी परिडाम तयार नहीं हुआ है मैं आपको बता दू परिडाम एक बार तयार हुआ था लेकिन इसके लिम प्रॉब्लम की चलती परिडाम को दुबारा तयार करना पढ़ रहा है जो जानकारे प्राप्ट हुई है सवाल हुथा है कि परिडाम कब तक आएगा तो पंदरा अप्रेल के परिडाम आना नामुम्किन है क्योंकि आएग में जो कारी की गत्ती है सुन्ने की बराबर है क्यों बीसीस अनुहाग खुले हुई है और सभी करमचारी घर से ही काम कर रहे हैं आएग पर कम आ रहे हैं तो मैं आपसे को बताना चाहता हूँ कि परिडाम अब अपरेल के तिर्टिय सब्ता या चतुर सब्ता में जारी किया जाएगा उससे पहले परिडाम आने के संभावना कम है आप मान कर चलिए चतुर सब्ता तीसरी खबर उत्तरप्रजिस अजिनस सेवाचैन आयोग की है उत्तरप्रजिस अजिनस सेवाचैन आयोग द्वारा लोर पीस्यस बैकेंसी का बिग्यापन 2020 में जारी किया जाएगा या नहीं इसके संबन में कई अब्रचों ने जानकारी मांगी है क्योंकि बहुत पहले समाचार पत्रों में छपा था कि इन इन भर्तियों का बिग्यापन उत्तर प्रदिस अजिनस सेवाचैन आयो जारी करने वाला है मैं आप समय को बता दूँ कि फरवरी माह में उत्तर प्रतिस अजिनस सेवा चैन आयो को साथ भर्तियों का अधियाचन प्राप्थ हुआ था जो कि स्वास्विभाग का है और लोड़ PCS का है स्टेनोग्राफर का है जूनियर असिस्टेंट का है इसी परकार के साथ भर्तियां है जिसके बारे मुझे जानकाई प्राप्थ हुई थी और मेरे द्वारा आपको बताया भी गया था आपको बता दूँ इसी बीच में उत्तरप्रतिस अजिनस सेवा चैन आयूग ने पेट एक्जाम के आयूजन के लिए एक प्रस्ताव तयार किया जो की सासन में भेजा गया सासन से मंजूरी भी मिल गई है लेकिन लाग डाउन की चलते प्रक्रिया आगे नहीं वड़ पाई आपको बता दें कि पेट एक्जाम के लिए ऑनलाइन आभिजन प्रक्रिया अगस्त मामें सुरू होगी जो संभावना जताए जा रही है उसके दो माह बाद परिच्छा कायोजन किया जाएगा दो माह बाद परिडाम आएगा और डेड़ माह बाद स्कूर कार्ड जारी होगा तो आप समझ सकते हैं कि विग्यापन कर जारी होगा जो जानकार मिली है कि सितंबर 2021 तक लोड़ पीशेस वेकंसी का विग्यापन जारी हो सकता है उससे पहले विग्यापन जारी होने की संभावना कम है क्योंकि उधर 2022 में चुनाओ है तो 2022 चुनाओ के पहले विग्यापन जारी होगा लेकिन जो भी विग्यापन जारी होगा वह पूरी होगी या अधूरी होगी इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है जब 2020 में विग्यापन जारी होगा तो पूरी कैसे होगी फिलहाल आगे कोई भी जानकारी होगी इस चैनल के माधिम से आपको दी जाएगी